जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो व्यापार, नौक्री, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाव पाईए अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जानमाना और विश्वस्तिय नाप आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी काशी के चार सो वर्ष पुराने, प्रतिश्टे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बीडी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर्थ या फिर फोन पर अपॉंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर वीमेल करें sharma.webhub at the rate gbill.com पर नमस्कार मित्रों मैं हूँ वैभवनाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रों आज मैं आपको बहुत ही आवश्यक जानकारी देने जा रहा हूँ मेरा ये अपना अनुभव रहा है कि आप दर्शकों के लगातार इमेल मिलते रहते हैं कमेंट मिलते रहते हैं कोई कहता है राहू का उपाए बताए कोई कहता है शनी का उपाए बताए कोई कहता है कि मंगल का बताए कोई गुरु और बुद्ध का उपाय मांगता है तो मेरी टीम ने ये निर्णय किया कि क्यों ना हम लोग आपको नवग्रह शांती के पूरे विदिविधान के साथ उपाय बताएं जिसका आप लाब ले सकते हैं इस उपाय को अगर आप अपने घर में खुद से करते हैं या योग लेना चाहिए जोतिश के अनुसार हमारे अंतरिक्ष में फैले सौर्य मंडल के नौग रहों का धर्ती पर इस्तित सभी प्राणियों यहां तक की जल पेड़ पौधे पहाड इत्यादी यानि पूरी प्रकिर्ती पर प्रभाव पड़ता है जोतिश शात्र में नौग्रह ब इसे एक उपाय है अशुब ग्रहों के मंत्र का जब किया जाए और ग्रहों के मंत्र का जब जो है वो उसके अशुब प्रभाव को दूर कर देता है इसी तरीके से जोतिश गणना के नुसार प्रत्यक जातक पर जन्म लगन, दशा, महादशा, अंतरदशा तथा प्रत्यंतरदशाओं का प्रभाव पढ़ना निश्चित है लगन, जन्म राशी तथा नाम राशी से चोथे, आटवे, बारवे इस्थान की इस्थिती का प्रभाव सभी जातक पर पढ़ता है नवग्रहों के दुश्प्रभावों को शांत करने के लिए भी कई प्रकार के उपाये बताए गए हैं, जिनका विदेविदान से यदि पालन करें, तो अवश्य ही लाब मिलता है तो आज हम लोग इसी प्रकार के लिए, इसी प्रकार से जानेंगे कौन से मंत्र इत्यादी का जाप किस ग्रह के लिए किया जाना चाहिए तो जब ग्रहों के लिए मंत्र जाप की बात आती है, तो मंत्र जाप की सही विदी क्या है, ये भी समझ लेना आवश्यक है जिस ग्रह के लिए मंत्र जाप करना चाहते हैं उस ग्रह की विदिवत पूजा करें पूजा में सभी आवश्यक सामग्रियां चढ़ाएं इसके लिए किसी भी ब्राह्मण की मदद भी ली जा सकती है पूजा में संबंदित ग्रह के मंत्र का जाप आपको करना चाहिए वैसे तो हर ग्रह के लिए मंत्र की अलग अपनी जब संख्यान निश्चित है लेकिन यदि आप उतना जाप नहीं कर पाते हैं तो कम से कम प्रति दिन 108 बार उसका जाप अवश्य करें जब के लिए रुद्राक्ष की माला का प्रयोग ही किया जाना चाहिए किसी भी ग्रह के लिए ऐसा नहीं है कि अलग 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 माला का प्रयोग करेंगे तो हर ग्रह के लिए रुद्राक्ष की माला किसी भी प्रकार के जाप के लिए उपयुक्त मानी जाती है सबसे श्रेष्ट और उत्तम है उसका प्रयोग करके ही आपको जाप करना चाहिए अब बात आ जाती है शुक्र ग्रह की शानती की तो अगर आपकी कुंडली में अशुब शुक्र की इस्तिती है तो ऐसे मैं आपको माता लक्ष्मी की पूजा अराधना करनी चाहिए और माता लक्ष्मी की अराधना करने के लिए श्री सूक्त और कनकधारा से उचित और उपयुक्त चीजें और कुछ नहीं होती है और अगर आपको श्री सूक्त या कनकधारा इस तो पढ़ने में दिक्कत आ रही है तो आप लक्ष्मी चालीसा का पार्ट भी कर सकते हैं ऐसे में आपको लक्ष्मी चालीसा श्री सूक्त और कनकधारा का दैनिक पाठ करना चाहिए श्वेत और स्वच वस्त्र पहनने चाहिए गव की सेवा करें तदा गवशाला में गुड हराचारा चने की डाल गायों को खिलाएं विशेश रूप से श्री विद्या यानि लक् जिसकी एक आख ठीक हो और एक खराब हो शुक्र का स्वरूप ऐसा है शास्त्रों में जो वर्णन है शुक्र का वो एक आख से देखते हैं एक खराब है तो ऐसे ब्रामन को आपको कांसे की कटोरी में खीर खिला करके दक्षणा दे करके उनसे आश्रवाद प्राप्त करना चाहिए विशेश परिस्तिती में अगर रोग हो तो मृत संजीवनी का जब कराएं ध्यान रखने योग्य बाते हैं कि अपनी पत्नी का बेहन का बेटियों इत्यादियों का सम्मान करें सईयम से रहें और व्यसन करने से किसी भी प्रकार की नशा इत्यादी करने से बचना चा जब का समय है सूर्योदय के समय और जब संख्या है 64,000 जब चारगुना करते हैं तो हवन की जो समिधा है जिससे अंत में हवन किया जाए वो है उदुमबर उदुमबर की लकड़ी से आपको हवन कराना चाहिए इस मंतर का जब वेवाहिक जीवन को खुशहाल बताता है और साथि साथ वेवाहिक जीवन के कलह अशान्ति को भी दूर करके जीवन के हर प्रकार के भोग एश्वर्य जो भी लक्ष्मी जी की आरती में भी आता है कि आपी से यह सब चीज़े हो पाती है तो लक्ष्मी इसकी कारक है तो जब आप शुक्र का दोश निवारन करेंगे शुक्र मजबूत होगा तो जीवन के हर प्रकार के एश्वर्य और सुख आपको प्राप्त होंगे शुक्र के दोश निवारन के लिए काली चीटियों को चीनी और आटा मिला करके खिलाना चाहिए शुक्रवार के दिन सफेद गाय को आटा खिलाना चाहिए चाहिए किसी काने व्यत्ति को अगर वो ब्रामन मिल जाए तो बहुत अच्छा है सफेद वस्त्रेवं सफेद मिश्ठान का दान करना चाहिए किसी महत्वपूर कार्य पर जाते समय दश वर्षय से कम आयू की कन्या का चरण सपर्ष करके आपको आशिरवाद लेना चाहिए अपने घर में सफेद पत्थर लगवाएं किसी कन्या के विवाह में कन्यादान का अवसर मिले या कुछ आंशिक रूप से धन का कुछ दान करने का कुछ समर्थन करने का सहयोग करने का अवसर मिले तो जरूर करना चाहिए उससे बचना नहीं चाहिए इस अवसर को स्विका चाहिए शुक्रवार के दिन दाय के दूद से इस्नान करना चाहिए तो इस्नान की जल में आधा ग्लास आधा कप जो है कच्छा दूद मिला लीजे और उस पानी को अच्छे से मिक्स कर लीजे फिर उस जल से आप नहाईए शुक्र के दुष्प्रभाव के निवारण के होते हैं उनका चमतकार जादा देखता है तो मैं तो आशा करता हूँ कि यह उपाय आपको बहुत पसंद आये होंगे आपके ग्रह के अनुसार जो भी मैंने मंत्र संख्या बताई है वो शास्त्रों का एक मत है कि कलियुगम चतुरगुणम प्रोक्तम कलियुग में जब इन किसी भी प्रकार का कोई confusion नहीं होगा तो इसलिए मैंने आपको वो चारगुना मंत्र की संख्या बताई है इस प्रकार सही विधी विधांत से अगर आप इन मंत्रों का जाप करा करके उपाय करते हैं ये छोटे छोटे टोटके अपनाते हैं तो निश्चिती इन ग्रहों का जो अशुब प्रभाव आपके जीवन में आपकी कुंडली में आ रहा है वो दूर होगा और जब एक बार ग्रहों का अशुब प्रभाव दूर होता है उसी शुपकामना के साथ कि ये उपाय आपको बहुत पसंद आएंगे, आपके जीवन में निश्चिती चमतकार दिखाएंगे, आप इन उपायों को करके लाब लीजे और मुझे आग्या दीजे और जुड़े रहे मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल वैभावन पर, नमस्क करियर की चिन्ता हो, या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाव, पाये अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधार, एक जानमाना और विश्वस्ति नाप, आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी, काशी के 400 वर्ष पुराने, प्रतिश्ट्रे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री, आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉंट्पेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300146-9990724131 या फिर इमेल करें शर्मा.webhub at the rate gbill.com पर